आज का हम लोगों का जो वीडियो है वो है oxford basic english grammar का बुक का है। तो आज का हम लोगों का जो सॉल्यूशन है वो exercise 22 का है। exercise 22 का। अगर आपने अभी तक हमारे पिछले एक्सरसाइज का यानी इस बुक का पिछले एक्सरसाइज का सॉल्यूशन नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पर आपको oxford basic english grammar के नाम का कम्प्लीटली सॉल्यूशन मिल जाएगा। पूरे बुक का सॉल्यूशन आपको उस प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए आज हम लोग चलते हैं exercise 22 में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर दें। इस चैनल पे आपके english को में बहुत सारी हेल्प मिल जाएगी, grammar, बुक एंड ट्रांसलेशन और एप्लीकेशन ऐसे वगैरह आपको बहुत सारे इस चैनल पे देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं exercise 22 में। तो सबसे पहले हम लोग क्या क्वेश्चन पढ़ेंगे एज यूजुअली, जैसे कि हम लोग सारे वीडियो में पढ़ते हैं। इन वाक्यों में प्रयुक्त इंटरजेक्शन, इन वाक्यों में प्रयुक्त, देखिए ये जो हम लोगों का चैप्टर है वो क्या है, इंटरजेक्शन का, को घेर दें और उन्हें चुनकर लिखें। तो देखिए यानी इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, इंटरजेक्शन को चुनेंगे। यानी देखिए इसमें बुक जो है ना वो घेरने के लिए बोला है, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, इस मार्कर से उसे हम लोग कलर कर देंगे। ठीक है, तो देखने में थोड़ा अच्छा लगता है कलर किया हुआ। तो चलिए हम लोग चलते हैं नंबर फर्स्ट में। तो नंबर फर्स्ट में देखिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं थोड़ा सा कि इंटरजेक्शन क्या है। अगर सडनली कोई काम होता है ना, सडनली अगर खुशी या दुख का एक्सप्रेशन होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं इंटरजेक्शन। ठीक है, तो देखिए अब हम लोग देखते हैं फर्स्ट में है alas my pussy is dead. तो देखिए ये जो हम लोगों का सेंटेंस है ना, इसमें सैडनेस का एक्सप्रेशन हो रहा है, यानी कोई बोल रहा है कि अलास, यानी ये क्या एक एक्सप्रेशन है, अलास मेरी बिल्ली मर गई। ठीक है, तो देखिए इसमें हम लोगों का जो एक्सप्रेशन जो सडनली आया ना वो है अलास, तो यही होगा क्या, इंटरजेक्शन। और देखिए अगर सडनली कोई इस तरह से एक्सप्रेशन आता है ना तो उस सेंटेंस या वाक्य मतलब वर्ड के बाद ये एक्सक्लेमेटरी साइन दिया हुआ रहता है। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं नंबर 2 में। Hurray we have won the match. देखिए अगर कोई मैच जीतता है तो उस टाइम एक्सप्रेशन खुशी का होता है ना, तो वो बनता है हुर्रे हम मैच जीत गए हैं। तो देखिए उसी तरह ये हम लोगों का क्या है, हुर्रे हम लोग मैच जीत गए हैं। तो देखिए इसमें हम लोगों का जो एक्सप्रेशन है वो क्या है, हुर्रे। तो यही होगा हम लोगों का इंटरजेक्शन। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं नंबर 3 पे। नंबर 3 में आह, I have lost my book. यानी देखिए इसमें क्या है ना कि किसी का बुक खो गया तो वह बोल रहा है आह मैंने अपनी बुक खो दी है। ठीक है, तो देखिए इसमें हम लोगों का जो एक्सप्रेशन है वो क्या है, आह। तो ये हो जाएगा हम लोगों का इंटरजेक्शन। अब हम लोग चलते हैं नंबर 4। तो देखिए नंबर 4 में इसमें हम लोगों का क्या, ओह she has come, sorry come. तो देखिए इसका हम लोगों का हिंदी क्या, ओह वह आ चुकी है। तो देखिए यानी कोई आ गया है तो यहाँ पे एक्सप्रेशन हम लोगों का कौन दिखा रहा है, ओहो। तो यही हो जाएगा हम लोगों का इंटरजेक्शन। अब हम लोग चलते हैं नंबर 5 में। तो देखिए नंबर 5 में क्या है, hello who are you, who are you. तो देखिए इसमें क्या पूछ रहा है, हेलो आप कौन हैं। ठीक है, तो देखिए इसमें हम लोगों का जो एक्सप्रेशन दिखाया जा रहा है वो हेलो में, बाकी का जो है वो क्या है, वो प्रश्न है। ठीक है, क्वेश्चन है, लेकिन हम लोगों का एक्सप्रेशन जो है वो सडनली एक्सप्रेशन यही है, हेलो। अब हम लोग चलते हैं नंबर 6 में। देखिए इसी तरह हम लोग क्या बहुत जल्दी अपने अंतिम तक पहुंच जाएंगे, क्योंकि इस एक्सरसाइज में केवल 7 क्वेश्चन है, तो बस 2 और बचा है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, आराम से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसमें आपको grammar और ट्रांसलेशन और english का कम्प्लीटली सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं नंबर 6 में। ओह what a beautiful flower, oh what a beautiful flower, यानी देखिए इसमें डबल एक्सप्रेशन है, एक तो फर्स्ट वाला जो है ओह, उसके बाद बोल रहा है कितना सुंदर फूल है, यानी ये भी जो है ये भी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। तो इसलिए देखिए इसमें एक्सक्लेमेटरी साइन का यूज दो बार हुआ है। तो देखिए फर्स्ट में कौन हो जाएगा, ये इंटरजेक्शन हो जाएगा, बाकी सेकंड वाला तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं इस एक्सरसाइज का सबसे अंतिम क्वेश्चन की तरफ, जो कि है नंबर 7। उसमें hurray I have got the medal, यानी देखिए इसमें खुशी का व्यक्त हो रहा है, hurray I have got the medal, यानी क्या, हुर्रे मुझे मेडल मिल गया है। तो देखिए इसमें हम लोगों का एक्सप्रेशन कौन व्यक्त कर रहा है, खुशी, हुर्रे, ठीक है। तो ये हम लोगों का हो जाएगा इंटरजेक्शन, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या हम लोगों का जितना भी इंटरजेक्शन आया है आप देख लीजिए, ये सारा तो आपको दिख रहा होगा हमारे स्क्रीन पे, 1 2 3 4 5 6 7, यानी इंटरजेक्शन जो है मोस्ट ऑफ the probably ये फर्स्ट वर्ड ही होता है, ठीक है, ऑलमोस्ट फर्स्ट वर्ड होता है, हम हमेशा नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन देखिए आज हम लोगों ने बड़े ही आसान शब्दों में exercise 22 का भी कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया। तो इसी तरह हम लोग इस पूरे बुक का सॉल्यूशन एक एक एक्सरसाइज का देख लेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे पिछले सॉल्यूशन को नहीं देखा तो आप हमारे प्लेलिस्ट में चले जाइए, oxford basic english grammar, और वहाँ पर आपको पूरा इस बुक का कम्प्लीटली सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।